नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि दूसरी पारी में भारत के द्वारा बहुत ही शानदार बल्लेबाजी की जा रही है। मयंक अग्रवाल का विकेट गिरने के बाद चेतेश्वर पुजारा और के राहुल ने एक अच्छी बल्लेबाजी की है। इस वीडियो में दोस्तों आपको पूरी जानकारी देंगे, तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले दोस्तों आपसे छोटा सा निवेदन है कि आप एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दें, क्योंकि दोस्तों लाइक और शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। भारतीय टीम ने पहली पारी में 223 रन बनाए थे, जबकि साउथ अफ्रीका की टीम ने पीछा करते हुए पहली पारी में 210 रन बनाए, यानी पहली पारी में भारतीय टीम को 13 रनों की बढ़त मिली। भारतीय टीम ने दूसरी पारी में पाँच ओवर खेलते हुए एक विकेट के नुकसान पर 20 रन बना लिए। मयंक अग्रवाल ने 15 गेंदों का सामना करते हुए एक चौके की सहायता से सात रन बनाकर आउट हो गए। के राहुल ने उन्नीस गेंदों का सामना करते हुए दो चौकों की सहायता से 10 रन बनाकर खेल रही हैं और चेतेश्वर पुजारा बल्लेबाजी करने के लिए अभी अभी मैदान पर उतरी हैं। अब भारतीय टीम के पास है तैंतीस रनों की बढ़त हो गई है। पहली पारी में भारत की गेंदबाजी की बात करें तो जसप्रीत बुमराह के द्वारा बहुत ही शानदार गेंदबाजी की गई है। जसप्रीत बुमराह को पांच विकेट मिली है, जबकि शार्दुल ठाकुर को भी एक विकेट मिली है। मोहम्मद शमी और उमेश यादव को भी दो दो विकेट मिली है।